नमस्कार, NBharat में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं रिया तोमर। चलिए करते हैं बुलेटिन की शुरुआत। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में 22 जनवरी को pran pratishtha समारोह से पहले सरयू तट पर 14 से 25 जनवरी तक श्रीराम नाम महायज्ञ का भव्य आयोजन होने जा रहा है। इस महायज्ञ के आयोजन के दौरान 1008 नर्मदेश्वर शिवलिंग की स्थापना की जाएगी। इसके लिए राम मंदिर से 2 किलोमीटर दूर सरयू नदी के घाट पर 100 एकड़ में टेंट सिटी बसाई गई है। इस महायज्ञ का नेतृत्व और आयोजन आत्मानंद दास महात्यागी उर्फ नेपाली बाबा करेंगे और इस यज्ञ में नेपाल से 21,000 पंडित भाग लेंगे। नेपाली बाबा के अनुसार प्रतिदिन 1008 शिवलिंगों का पंचामृत से अभिषेक किया जाएगा। शिवलिंगों की नक्काशी के लिए मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी से पत्थर लाए गए हैं, जिन्हें कारीगर तराश कर शिवलिंग बना रहे हैं और ये काम 14 जनवरी से पहले पूरा हो जाएगा। उन्होंने कहा, महायज्ञ में रहने वाले ब्राह्मणों और श्रद्धालुओं के लिए सरयू के तट पर एक टेंट सिटी बनाई गई है। 22 जनवरी को राम मंदिर pran pratishtha समारोह से कुछ दिन पहले बुधवार को 150 से अधिक कर्मियों की तैनाती के साथ अयोध्या हवाई अड्डे की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी संभाल ली गई है। सीआईएसएफ के प्रवक्ता ने बताया कि महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम केंद्रीय बल के विशेष विमानन सुरक्षा समूह के पहरे में आने वाला देश का अठहत्तरवां नागरिक हवाई अड्डा टर्मिनल है, जहां सीआईएसएफ दस्ते की सेवा में तैनात करने के लिए बुधवार से ही हवाई अड्डे पर एक औपचारिक समारोह आयोजित किया जाएगा। इस अवसर पर एयरलाइन ऑपरेटर और विभिन्न हितधारकों के प्रतिनिधि भी मौजूद रहेंगे। सीआईएसएफ हवाई अड्डे पर आतंकवाद रोधी और विध्वंसकारी गतिविधियों से सुरक्षा प्रदान करेगा। इस हवाई अड्डे का उद्घाटन पिछले साल 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। सीआईएसएफ कर्मी यात्रियों की जामा तलाशी लेंगे, उनके सामान की जांच करेंगे और परिसर की सुरक्षा सुनिश्चित करेंगे। अयोध्या हवाई अड्डे की सुरक्षा के लिए गृह मंत्रालय द्वारा उप कमांडेंट रैंक के अधिकारी की कमान के तहत 150 से अधिक सीआईएसएफ कर्मियों की एक सशस्त्र टुकड़ी को मंजूरी भी दे दी गई है। केंद्रीय मंत्री और अमेठी लोकसभा सीट से सांसद Smriti Irani आज से 3 दिवसीय दौरे पर आ रही हैं। इस दौरान वह अलग-अलग इलाकों में अयोध्या से आए अक्षत का वितरण करेंगी, जिसके बाद मुंशीगंज में स्थित एचएएल गेस्ट हाउस में रात्रि विश्राम करेंगी। आज यानी गुरुवार को शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर लखनऊ एयरपोर्ट पर पहुंचेंगी। वहीं शाम छह बजकर पचास मिनट पर तिलोई विधानसभा के चिचलौली गांव में अयोध्या से आए अक्षत का वितरण करेंगी। शाम सात बजकर चालीस मिनट पर गौरीगंज विधानसभा के मुसाफिर खाना में अयोध्या से आए अक्षत का वितरण करेंगी, जिसके बाद शाम 8 बजे मुसाफिर खाना से रात्रि विश्राम के लिए मुंशीगंज एएचएल गेस्ट हाउस के लिए रवाना हो जाएंगी। श्री राम जन्मभूमि pran pratishtha के अभियान में सरेला खंड व जलालपुर मंडल के भेड़ी डांडा, खडोत, जलालपुर आदि गांवों में ढोल नगाड़ों, घोड़ों के साथ भव्य शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें महिलाओं ने अपने सिर पे कलश रखकर गांव की गलियों में भ्रमण किया। वहीं सैकड़ों राम भक्तों ने जलालपुर से भ्रमण करते हुए मां माहेश्वरी धाम भेड़ी के मंदिर में पूजा कर भ्रमण करते हुए जलालपुर में जयकारों के साथ इस शोभा यात्रा का समापन किया। साथ ही श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र अयोध्या से अक्षत पूजा निमंत्रण पत्र और राम मंदिर का चित्र हर हिंदू के घर तक पहुंचाने का कार्य संघ के कार्यकर्ताओं द्वारा किया जा रहा है। अयोध्या में रामलला के pran pratishtha के निमित्त राम भक्तों को आमंत्रित करने के लिए भेजे गए अक्षत पूजक आमंत्रण पत्र अभियान का सरीला के ग्रामीण क्षेत्रों में जगह-जगह स्वागत किया गया और राम भक्तों का आमंत्रित किया गया। सुरक्षा के लिहाज से पुलिस ने शोभा यात्रा पर ड्रोन कैमरे से अपनी नजर बनाए रखी।
इसका उद्देश्य यह है कि हम माँ महिषी धाम भेड़ी से माँ महिषी विकास समिति में अरुण कुमार द्विवेदी और हमारे सरीरा नगर से सभी संघ प्रचारक सिंधु परिषद के और भाजपा के सभी पदाधिकारी यहाँ पर सब वरिष्ठ लोग उपस्थित हैं। उनकी अगुवाई में आज ये राम शोभा यात्रा जो जलालपुर और भेड़ी में निकाली गई, इसका मूल उद्देश्य ये है कि सब जन जन को संदेश पहुंचाना, क्योंकि ये 500 वर्ष से हमारा ये सपना था कि रामचंद्र भगवान जी कब त्रिपाल से ये हटके और अपने स्थान पर बैठेंगे, वो समय आ चुका है। और अभी बाईस जनवरी को ये बहुत हमें खुशी का दिन आ रहा है जो रामचंद्र जी भगवान अपने गर्भगृह में और प्रवेश करेंगे। और मैं इसी वजह से आज ये शोभा यात्रा निकाली गई है, सभी को संदेश दिया गया है।
मुख्य उद्देश्य इसका पूरे भारतवर्ष में पूजित अक्षत और मंदिर की फोटो और पत्रिका वहाँ से आई हुई है, घर घर में हमको भेजना है। 22 जनवरी को pran pratishtha के दिन पूरे देश में दीपावली का महोत्सव मनाया जाए, हर घर दीप उत्सव हो और हर मंदिर, कोई मंदिर ऐसा ना बाकी रहे जहाँ दीपक न जले और हर घर में दीपावली से भी अच्छा महोत्सव मनाना चाहिए, क्योंकि ये समय चार सौ पंचानवे वर्ष, पंचानवे वर्षों बाद हम लोगों को मिल रहा है।
गोंडा अपर पुलिस महानिदेशक Gorakhpur zone doctor K S Pratap Kumar ने 22 जनवरी को अयोध्या धाम में होने वाले pran pratishtha कार्यक्रम और प्रधानमंत्री के जनपद अयोध्या में प्रस्तावित आगमन कार्यक्रम को ध्यान में रखते हुए सभी जगह का भ्रमण कर जायजा लिया। उन्होंने यातायात व्यवस्था को सुदृढ़ बनाए रखने के लिए जनपद अयोध्या से समन्वय स्थापित कर रूट डायवर्जन का कड़ाई से पालन करने तथा अयोध्या की तरफ आने जाने वाले सभी वाहनों की सघनता से चेकिंग के लिए निर्देश दिए हैं।
इसके अलावा गोंडा अयोध्या बॉर्डर सीमा के आसपास होटलों, ढाबों, दुकानों सभी की सघन चेकिंग कर कार्यक्रम को सकुशल संपन्न कराने के लिए पर्याप्त संख्या में पुलिस और पीएससी बल की ड्यूटी चिन्हित स्थानों पर लगाने के लिए संबंधित को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। इस दौरान पुलिस उप महानिरीक्षक अमरेंद्र प्रसाद सिंह, पुलिस अधीक्षक विनीत जायसवाल, अपर पुलिस अधीक्षक राधेश्याम राय, क्षेत्राधिकारी करनैलगंज चंद्रपाल शर्मा, प्रभारी निरीक्षक नवाबगंज मनोज कुमार राय, प्रभारी यातायात व पुलिस के अधिकारी कर्मचारी मौजूद रहे। सोनभद्र के विंढमगंज में पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत रेल रोको संघर्ष समिति के बैनर तले तीन एक्सप्रेस ट्रेनों के ठहराव की मांग को लेकर भारतीय इंटर कॉलेज पर जोरदार धरना प्रदर्शन किया गया। धरना प्रदर्शन में पूर्व विधायक हरिराम चेरो व भाजपा जिला अध्यक्ष नंदलाल गुप्ता भी शामिल हुए। प्रदर्शन के दौरान संघर्ष समिति ने सरकार से ट्रेनों के ठहराव की मांग करते हुए जमकर रेल प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी करते हुए जल्द मांगों को पूरा करने की बात कही। वहीं भाजपा जिला अध्यक्ष के आश्वासन पर स्थानीय लोगों का धरना प्रदर्शन समाप्त हुआ। आपको बता दें कि विढमगंज रेलवे स्टेशन पर सिंगरौली पटना एक्सप्रेस, रांची चौपन एक्सप्रेस और स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस की ठहराव को लेकर बीते दो साल से यहां के लोग मांग कर रहे थे। 13 दिसंबर 2023 को रेल रोको संघर्ष समिति के लोगों द्वारा एक दिवसीय सांकेतिक धरने के बाद रेलवे प्रशासन समेत जनप्रतिनिधियों को पत्र के माध्यम से ये अवगत कराया गया था, जिसमें क्षेत्र के दर्जनों गांव से हजारों की संख्या में ग्रामीण आंदोलन में भाग लेने आए। वहीं रेल रोको संघर्ष समिति के लोगों ने विंढमगंज बाजार में जोरदार नारे के साथ नगर में भ्रमण करते हुए भारतीय इंटरमीडिएट कॉलेज के खेल मैदान पर इकट्ठा होकर प्रदर्शन और जमकर रेलवे विभाग के खिलाफ नारेबाजी की। वहीं मौके पर पहुंचे भाजपा के जिला अध्यक्ष नंदलाल गुप्ता, सांसद पकौड़ी कोल के प्रतिनिधि वेद कुलदीप और रेलवे के अधिकारी सुरेश राय ने आंदोलनकारी को समझाने का काम किया, पर लोग नहीं माने। सांसद प्रतिनिधि वेद ने कहा कि आगामी 31 जनवरी तक पटना सिंगरौली एक्सप्रेस का ठहराव हो जाएगा। इस आश्वासन पर इकट्ठा हुए हजारों लोगों को जब शांत किया गया, वहीं मौके पर पहुंचे भाजपा जिला अध्यक्ष नंदलाल गुप्ता स्थानीय लोगों का आक्रोश शांत कराते हुए ज्ञापन लिए और उन्होंने कहा, आपको पूरा आश्वासन देता हूं कि संघर्ष समिति के द्वारा नामित पांच लोग के साथ मैं खुद दिल्ली रेलवे बोर्ड में जाकर आपकी मांगों को पूरा करने का काम करूंगा।
जो जनता है, सभी लोगों ने एक साथ मिल करके अपना विरोध प्रदर्शन दर्ज करके ज्ञापन हमको दिया है। हम लोग पार्टी के पदाधिकारी सांसद राम सकल जी, पकौड़ी लाल कोल, हम सहित संघर्ष मोर्चे के पाँच लोगों के साथ रेल मंत्री से मिल करके जो यहाँ की जेन्युइन जो समस्या है, एक तो जो यहाँ पैसेंजर जो चलती थी बंद हो गई है, उसको चलवाया जाएगा। जो ट्रेनें यहाँ से झारखंड और उत्तर प्रदेश दिल्ली को जोड़ती है, बॉर्डर का इलाका है जो यहाँ ठहराव पहले से था वो बंद हो चुका है, इसको हम लोग शीघ्र ही चालू कराएंगे। इसी मांग को लेकर के यहाँ की जनता आज यहाँ पर विरोध प्रदर्शन के रूप में एकत्रित हुई थी और हम सब लोग इसको पूरा कराएंगे।
विंढमगंज में स्टेशन पर रेल रोको कार्यक्रम के तहत जो यहाँ पे कई ट्रेनें हैं, जिसमें चोपन रांची, पटना सिंगरौली, स्वर्ण जयंती पैसेंजर, इन गाड़ियों के ठहराव को लेकर के पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत इसके पूर्व हम लोगों ने 13 दिसंबर को रेलवे स्टेशन पर धरना प्रदर्शन किया था और उसी दिन हमने ज्ञापन दिया था रेलवे अधिकारी सीटीआई महोदय को कि अगर हमारा 9 जनवरी तक मांग पूरा नहीं होगा तो हम 10 जनवरी को रेल रोको चक्का जाम करो के तहत एक पुनः धरना प्रदर्शन आंदोलन करेंगे। उसी के तहत आज यहाँ पचासों गांवों से हजारों लोग एकत्रित होकर के रेल रोकने के बाबत धरना प्रदर्शन किया गया, जिसमें सोनभद्र जिला के भाजपा जिलाध्यक्ष श्री नंदलाल गुप्ता जी, सांसद प्रतिनिधि यहाँ पर आए और इन लोगों ने आश्वासन दिया। प्रतिनिधि सांसद प्रतिनिधि साहब का आश्वासन था कि 19 से लेकर 26 के बीच में आपकी मांग पूरा हो जाएगा और जिला अध्यक्ष जी ने भी कहा कि इस संबंध में मंत्रालय में हम बातचीत करेंगे, आप लोग मेरे साथ दिल्ली चलिए, जहां तक इस लड़ाई को लड़ना होगा लड़ेंगे और आपकी मांग को हम पूरा कराएंगे। इसी आश्वासन के साथ हम इनको भी 31 जनवरी तक मौका दिए कि ठीक है, आप हमारी मांगों को गंभीरतापूर्वक लिए, आपका स्वागत है, धन्यवाद है, आपका सरकार है, आप भरोसा दे रहे हैं, भरोसे पर दुनिया चलता है। हम इनका 31 जनवरी तक इंतजार करेंगे और अगर 31 जनवरी तक मांग पूरा नहीं हुआ तब पुनः मैं आगे का रणनीति बनाऊंगा। अधिकारी आए थे इसमें और सरकार के प्रतिनिधि भी आए थे, दोनों लोग आए थे। रेलवे अधिकारियों को पूर्व में भी दिया गया था और आज भी उनको दिया गया।
गोंडा जिलाधिकारी नेहा शर्मा ने तहसील करनेलगंज अंतर्गत आयोजित होने वाले पस्का मेले की तैयारियों के संबंध में मेला स्थल एवं स्नान घाट सहित अन्य स्थानों पर की जा रही तैयारियों का निरीक्षण एवं समीक्षा की। इस दौरान वहां निर्माणाधीन शौचालय के पस्का घाट पर स्नान करने वाली महिला श्रद्धालुओं के लिए कपड़ा चेंजिंग रूम बनाने का निर्देश दिया गया।
साथ ही घाट के चारों ओर प्रकाश की व्यवस्था कराने के भी निर्देश दिए गए हैं। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पस्का मेला शुरू होने से पहले सभी व्यवस्थाएं बंद करने के निर्देश दिए हैं। निरीक्षण के दौरान उन्होंने संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया कि मेला शुरू होने से पहले मेला मैदान और स्नान घाटों सहित सभी स्थानों पर व्यवस्थाएं पूरी कर ली जाएं ताकि मेले के दौरान श्रद्धालुओं को कोई परेशानी न हो। इसके साथ ही जिलाधिकारी ने तुलसीदास जी के रामायण भवन का भी निरीक्षण किया और वहां मौजूद संबंधित अधिकारियों को साफ सफाई सहित अन्य सभी व्यवस्थाएं दुरुस्त करने का निर्देश दिया है। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पस्का घाट पर रहने वाले साधु संतों से बातचीत की और वहां की समस्याओं के बारे में जानकारी ली और उनके समाधान के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर रश्मि वर्मा, उप जिलाधिकारी कर्नलगंज विशाल कुमार, खंड विकास अधिकारी परसपुर जे एन राव, ग्राम प्रधान पस्का, पस्का मेला समिति के समस्त पदाधिकारी एवं अन्य अधिकारी एवं कर्मचारी वहां मौजूद रहे। UP के अमेठी में एक सनसनीखेज वारदात सामने आई है, जहां घर में सो रही मां बेटी पर अज्ञात बदमाशों ने एसिड अटैक कर हमला कर दिया। एसिड अटैक कर हमलावर फरार हो गए। दरअसल पूरा मामला जिले के गौरीगंज थाना क्षेत्र के गांव का है, जहां रात्रि में मां बेटी अपने ससुर के साथ घर में सो रही थी। अचानक रात्रि में बदमाश घर में घुसकर मां बेटी पर रासायनिक पदार्थ से हमला कर चले गए। रासायनिक पदार्थ शरीर पर पड़ते ही कमरे में चीख पुकार मच गई। हमले में सत्ताईस वर्षीय मां और लगभग पांच वर्षीय बेटी गंभीर रूप से झुलस गई और पूरा कमरा धुआं धुआं हो गया। जिसके बाद तत्काल परिजनों ने झुलसी मां और बेटी को इलाज के लिए जिला चिकित्सालय ले गए, जहां चिकित्सकों ने प्राथमिक इलाज कर रायबरेली हायर सेंटर रेफर कर दिया। वहीं घटना की सूचना गौरीगंज पुलिस को भी परिजनों द्वारा दी गई। सूचना मिलते ही पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर घटनास्थल का जायजा लिया और घटना की जांच में जुट गई है, लेकिन अभी तक घटना की वजह और हमलावरों की पहचान नहीं हो पाई है। वहीं पूरे मामले को लेकर क्षेत्राधिकारी गौरीगंज मयंक द्विवेदी ने बताया कि गौरीगंज थाना क्षेत्र के एक गांव में मां बेटी के ऊपर रासायनिक पदार्थ से झुलसे की सूचना मिली है। दोनों की हालत खतरे से बाहर है। चिकित्सकों से बातचीत कर हालचाल लिया गया है और मामले की जांच की जा रही है।
कल दिनांक 9 जनवरी 2024 को थाना गौरीगंज अंतर्गत ग्राम सुभावतपुर में एक व्यक्ति के घर पे सो रही एक महिला और उसकी बेटी के ऊपर किसी अज्ञात व्यक्ति द्वारा एक रासायनिक पदार्थ डालकर भाग जाने की घटना के संदर्भ में पुलिस द्वारा मौके पर जाकर जांच की गई। दोनों मजरूह जिला अस्पताल रायबरेली में उनका इलाज चल रहा है और डॉक्टरों द्वारा अवगत कराया गया है कि वो खतरे से बाहर हैं। आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
कन्नौज जिले में गुरसहायगंज कोतवाली क्षेत्र में 5 दिसंबर की शाम शराब से लूट और हत्या की वारदात हुई थी। इस मामले में पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। आपको बता दें कि वारदात में शामिल दो बदमाशों की पुलिस से मुठभेड़ हुई।
पुलिस की जवाबी कार्रवाई में दोनों को गोली लगी, इसमें एक की मौत हो गई जबकि दूसरा घायल हो गया। वहीं मुठभेड़ में पुलिस के दो जवान भी जख्मी हुए हैं। घायलों को अस्पताल ले जाया गया। आपको बता दें कि पुलिस की मुठभेड़ में जिन्हें गोली लगी है उसमें दोनों बदमाश समधन कस्बा के ही रहने वाले थे। उनकी पहचान इजहार और तालिब के रूप में हुई है। वहीं इजहार की मौत हो गई है जबकि तालिब जख्मी हुआ है। वहीं इस मुठभेड़ में गुरसहायगंज कोतवाली के दो सिपाही अमन कुमार और विमल घायल हुए हैं। एसपी अमित कुमार आनंद ने मौके पर पहुंचकर मुठभेड़ की जानकारी ली। उन्होंने बताया कि गुरुवार सुबह मुठभेड़ गुरसहायगंज कोतवाली क्षेत्र के ही जहांगीरपुर के करीब मनहोना रामाश्रम के पास जीटी रोड किनारे हुई। यूपी के हमीरपुर जिले में नेशनल हाईवे 34 इको और ट्रक की आमने सामने जोरदार टक्कर से एक बार फिर खून से लाल हो गया। यहां सड़क हादसे में इको चालक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। वहीं सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस और घटना पर आगे की कार्यवाही में जुट गई है। ये घटना सुमेरपुर थाना इलाके के कुंडौरा के पास की है। इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए NBharat के साथ।